गोरे के इस तरीके से हाथ में कि जैसे आपने बोला FATF फ्रांस के हाथ में सर ठीक है IMF is funded mostly by the western countries including America, United Nations तो आपको गोरे से तो टकराना ही है, white man से आप नहीं छूट सकते आप white man से नहीं छूट सकते, आप ये सोचें कि China FATF से कैसे बचा लेगा तो पाकिस्तान ये भी सोच रहा है, दूसरी चीज़ ये है, कि अगर America से ठीक हो जाएगा, तो फिर सब इंडिया से ट्रेड शुरू हो जाएगी, हो जाएगी न सर इंडिया से ट्रेड शुरू हो जाएगी, इंडिया के साथ क्योंकि America है वहाँ पे, फिर थोड़ा बहुत, जापान से भी आजाएगा, थोड़ा ऑस्ट्रेलिया से आजाएगा, थोड़ा कैनड़ा से आजाएगा, सब कुछ आजाएगा, और ये जो आएगा है, और America की जो terms and America ने aid दिये से, China ने loan दिये है, ताहिल सब, let's be very clear, China aid नहीं देता, पाकिस्तान को, China लोन देता है, एक मुश्किल चर्तों में, एक return on investment होती है, एक investment पे, America है कहता, चलो पूरिये के कत्रे डालने लो, school बनाने लो, ये, you know, even subscribe now and press the bell icon, never miss an update Pakistan के foreign minister ने कल ही कहा फिर, के हम कोई a day नहीं दे रहें Americans ने कहा दिया के हमें facilitation मिल रही है और जैसा के मैं ने शुरू में कहा के शायद अंदर-अंदर से facilitation हो मैं इसको बात जोड़ता हूँ गर्वबई, चाइना के साथ भी, मैं हमेशा से कहता हूँ, के चाइना की ठीका पाकिसान के साथ बड़े अर्से से दोस्ती है, आपस में साथ भी चलता है, लेकिन पाकिसान को जिस तरह का जिसे कहते हैं न अंचेक किसम की मदद अमेरिका से मिली, कभी चाइना से नहीं मिली और पाकिसान खुश नहीं है या गमगीन है कि कुछ अर्से से मदद नहीं मिली, मदद अभी भी अमेरिका रस्टोर नहीं कर रहा सिच्वेशन क्या है सर ऐसा था कि दो मुवाइदे साइन करे थे परवेज मुशरफ साब की टाइम पर अमेरिका के साथ साथ और Ground Line of Communication और Air Line of Communication G-Lock और A-Lock तो कि इसमें ये Understanding थी कि Pakistan जो है अपना एरिया फराम करे और वहां से उनके जो भी logistics होंगे उनके drones होंगे उनके fighter jets होंगे जो कि operations करेंगे क्योंकि अमेरिका को पता है कि जो अगला attack भगवान नकरे अगर अमेरिका के soil की उपर आता है या North American soil पर आता है इट विल ओरिजनेट उनके अपने सर क्योंकि साथ एरेवे में अलड़ी उनका base है और मुक्तलिफ जगए UAE में उनके base है तो यहां पे भी उनको एक base चीए जहां जहां पे अमेरिका को लगता है कि उसके लिए threat है पाकिस्तान अमेरिका के लिए इसलिए important रहा है क्योंकि अफगानिस्तान landlocked country है और अगर अफगानिस्तान का सर कोई समुदरी किनारा होता अफगानिस्तान का तो फिर पाकिस्तान का जो भी जियो स्ट्राटिजी के importance है जीरो हो जाता है और पाकिस्तान जियो स्ट्राटिजी के importance पर ही कहलता है क्या इंडिया को चाहिए रास्ता अफगानिस्तान और Central Asia अमेरिका को चाहिए Western Pass को चाहिए तो अभी एरान से तो इनकी बन नहीं रही है तो यहां से पाकिस्तान से जाएंगे बस इस से ज़्यादा कुछ नहीं साथ चायना को नीचीये देखिए रोष्य को नीचीये दो इस ग्रेट पास्ट मैज़ो她 को तो अफगानिस्तान उनको पाकिस्तान की जरुत नहीं ऑं खुद मैनेज कर सकते हैं एक बात यह हुई, दूसरी बात ताहिर साब जो बड़ी इंपोर्टन्ट है वो यह है कि पाकिस्तान मुझे लगता है कि यह अड़े दे चुका है, it's only a matter of time, और अड़े इसलिए दे चुका है, मैं कहरा हूँ कि एक तो पहले भी दे चुका है, यह पहली बार तो नहीं पाकि पाकिस्तान अपनी जमीन दे रहा, foreign powers को, चाहे वो चाइना हो, चाहे वो अमेरिका हो, सब लोग यहाँ पर आके अपना हाथ साफ कर चुके हैं पाकिस्तान में, लेकिन पाकिस्तान के पास और कुछ ताहिर साब है बेनी देने के लिए, अगर मैं आप से बोलूं कि पाकिस् पाकिस्तान के पास इंजिनिरिंग है, पाकिस्तान के पास कोई ऐसी चीज़ है जो दुनिया के पास नहीं है, ऐसा तो कुछ नहीं है पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान के पास सिर्फ अपनी जमीन है, तो पहले भी जब अमेरिकन आई थे तो उन्होंने अपनी जमीन दी ती यानि कि जमीन, मेरा जमीन से ये मुराद है कि आप जानते हैं जब अफगान जिहाद के लिए हतियार जाते थे तो, बिन-कासंपॉर्ट से जाते थे तो रुकम तक वो पूरा तो जमीन रहधारी घी अभी जब चाहिना आ야, तो चाहिना को भी उन्होंने जब रहिए जब दीन है जब रहु behalf है गिलिगेट वालतरासवांसे निकलते हुए, यहां पे गवादर तक आएगी, तो जबर सब्सक्राइब तो जब रहुत है, याने कि चीज यह है कि Americans उनको पता है जैसा आपने वड़ी खुब्सूरती से समझाए कि 6 billion वो 9 थे पहले, 9 से 6 हुए 6 से 0 हो गए, अच्छा चाइनीज के पास ऐसी कोई NGO नहीं है या ऐसा कोई congressional fund नहीं होता चाइना में, जिसको जैसे कहते हैं कि America ने बोल दिया कि साथ पोलियो के कत लेगा साफ सीधी बात है, they are not into philanthropy and all that, Chinese यह सब बिलीब नहीं करते हैं, Chinese यह कहते हैं सब यह लो 10 रुपय और कल 20 रुपय लेने मैं आ रहा हूं, उनका सीधा fund आ है, Chinese ने इसलिए माना कर दिया क्यों कि Chinese को देखे, जैसे बैंक होता है न ताहिर सब, मैं अपने वियोर्स को स प्यासा नहीं चुका पाए प्याज समेथ, तो वो चीज़ वो जब्त कर ले, जैसे कि श्री लंका में हन्मन टोटा पोर्ट जब्त करके उसको special economic zone बना दिया है, उसी प्रकार से मैं बोलना हूं कि जैसे यह भी एक चीज़ है, अब उन्होंने यह देख ले कि पाकिस्तान क लाइनर लगी होंगी, गोरा कहेगा कि जी हमें पाकिस्तान में बसना है, यही पे घर बनाना है, पाकिस्तान जननत है, तो यह सब तो हुआ नहीं, अब आप ब्लेम कर सकते हैं कि भारत में साधिश करी है, ठीक है, पर भारत क्या इतना मजबूत है कि पाकिस्तान भी nuclear power है, चाइना भी nuclear power है, वो चाइना पाकिस्तान economic corridor है, वो पाकिस्तान चाइना economic corridor में यह है, वो चाइना की economic corridor है पाकिस्तान के अंदर, तो क्या भारत इतना powerful हो गया कि उन्होंना चाइना के साथ भी game कर दिया और चाइना का project लुकवा दिया, तो यह सब चीज़ां सोचने वाली यह हजार भी American troops आते हैं तो उनकी supply line कहां से होगी सर उनके क्योंकि बाहर से खाना आएगा उनके लिए बाहर से हर चीज आएगी heavy machinery आएगी equipment heavy army सर है ना equipment heavy army है उनके trucks यह सब यह सब हवाई जास से इतना सामान नहीं आ सकता यह आएगा कहां से अगर यह sea route से आता है अगर यह sea route से आता है सर तो क्या यह पाकिस्तान के पास दो port है एक बिनकासिम है कराची वाला वो किनियारी बिनकासिम that area सर जहां पे port हो उनका पूरा बना हुए दूसरा इनका है गवादर अगर बलोचस्तान में यह लोग air bases दे रहे हैं तो इसका मतला Americans के लिए convenient होगा कि ग US Army को US Air Force को supply करते हैं क्योंकि fighter jets चलेंगे तो साब aviation fuel चाहिए उनको aviation fuel कहां से आएगा सर या तो गल्स से आएगा या जो भी refinery होगी वहां से आएगा आपको भारी मातरा में aviation fuel चाहिए अगर वहाँ पर fighter jets होते हैं सर तो हर सुबह वहाँ पे sorties वो होंगी take off take on करेंगी वहा किसम की चीज होगी सर वहाँ पर each and every single thing will be there तो साफ सीधी बात यह है कि Pakistan has got nowhere to go पाकिस्तान को यह देखना पड़ेगा सर कि अब यह चीन और अमेरिका के बीच में फंस गया है आप ने का कि पाकिस्तान चीन और अमेरिका के बीच में फंस गया है यह वाकि दुरूस्त है साथ अपनी ठंस पे होते थे अमेरिका के साथ अपनी ठंस पे होते थे अब जो अमेरिकंज वहाँ पे अफहनेश्तान की वजा से खास वपर जैसे वह विड्रॉल करने वो चाथते हैं कि अपनी प्रेज двиг रगें लेकिन दूसरी सिर्भा पे हम یہ भी देखते हैं मुझे जो information मिल रही है गौर्बरी पाकिसान से पाकिसान की इस्टैबलिश्मेंट इस बात पे खुश भी है कि चलिए हमारे किसी तरह से तो अमेरिका के साथ फिर तल्लकात इस्तवार हुए हम कह सकेंगे दुनिया को आइम एफ को वर्ल्ड बैंक को यॉर्पिन यूनियन को कि देखिए ह अब अमेरिकन के साथ वर्किंग रिलेशन्शिप बंड रहे हैं और वो चाइना को भी अंदर ये एक इन्फरमेशन दे सकते हैं कि भाई आप हमें कुछ ना भी देंगे तो अमेरिकन के साथ हैं तो ये डबल गेम है और इसमें उनको खुशी का भी एक अंसर हमें देखने क अब तो बिल्यग की cotize और पाकिसान के मनुं एक इलते ही हमें पाके साथ हो चायनीज ने तो शतरा हमें धिसको कैसे को बड़ा शबैwnिव कर दो पेड़ दुबा पैसे का सोर्स तो ही दूसरी चीज चाइना के पास कोई इदारे नहीं है ठीक है चाइना के पास कोई भी इदारा नहीं है जो पाकिस्तान को इस वक्त जो पाकिस्तान अटका हुआ है पाकिस्तान को बचा ले ना चाइना FTF से बचा सकता है पहली बात ना IMF से बचा सकता है न World Bank से बचा सकता है यह सारे के सारे जितने भी इदारे हैं गोरों के हैं सर यह Western World के इदारे हैं यह चाइना के दारे हैं यह चाइना के दारे हैं चाइना तो फैक्टरी है बहुत बढ़ी बस तो यह जो Western World का इदारा है सर यह जो Western World का इदारा है यह सारे के सारे गोरे के हाथ में और गोरे के कैसे हाथ में गोरे के इस तरीके से हाथ में कि जैसे आपने बोला FATF France के हाथ में सर ठीक है IMF is funded mostly by the western countries including America सर United Nations तो आपको गोरे से तो टकराना ही है white man से आप नहीं छूट सकते आप white man से नहीं छूट सकते से इंडिया से ट्रेड चुरू हो जाएगी इंडिया के साथ क्योंकि एमेरिका है वहां पे फिर थोड़ा बहुत जपान से भी आ जायेगा थोड़ा ऑस्ट्रेलिया से आजाएगा थोड़ा कैनड़ा से आजएगा सब कुछ आजएगा और यह जो आएगा और अमेरिका की जो टर्म जबमरीका ने एड दिये से, चाइना ने लोन दिये है, ताहिसभ़, let's be very clear, चाइना एड नहीं देता है, पाकिस्तान को, चाइना लोन देता है, एक मुश्किल चर्तों में, एक रिटरॉरन इंवस्चंट होती होती हैं, इक इंवस्चंट पे, अमे ने जो केरी लूगर का बिल वो लेकर आए थे जो पाकिस्तान में बहुत सब उसकी बड़ी बुराई करी की हमारी खुद्मुक्तारी की तरफ आँख दिखा रहे हैं तो पाकिस्तानियों को यह समझना चाहिए कि सबसे बड़ी खुद्मुक्तारी होती है से इस नोट जोग्र क्राफिक खुद्मुक्तारी यह लाकाई खुद्मुक्तारी फिर उसके बाद कायम हो सकती है